दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों margdarshan current affairs के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के करंटअफेयर्स खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हम जनवरी 2022 से अद्यतन संपूर्ण घटनाओं को कवर करेंगे ताकि आप संपूर्ण करंटअफेयर्स के अंतर्राष्ट्रीय सांस्कृतिक सामाजिक घटनाक्रम और उनसे संबंधित स्थलों को कवर कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है दोस्तों, एससीओ की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी 2022-23 के लिए किसे नामित किया गया है? तो आप जान लीजिए, शंघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी वाराणसी को नामित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में खबरों में रहा बटरफ्लाई माइन क्या है? तो ये है एंटी पर्सनल बारूदी सुरंग। और दोस्तों ये जो है रूस और यूक्रेन के मध्य युद्ध के दौरान खबरों में रहा था। अगला प्रश्न है, यूनेस्को के global network of learning cities में शामिल भारतीय शहर कौन है? तो याद रखिएगा त्रिशूर, नीलांबुर और वारंगल शहर ये यूनेस्को के global network of learning cities में शामिल हैं। दोस्तों यूनेस्को के global network of learning cities में शामिल शहर त्रिशूर और नीलांबुर केरल में है, वारंगल तेलंगाना में स्थित है। और दोस्तों नीलांबुर, त्रिशूर और वारंगल में इको टूरिज्म स्थल के रूप में नीलांबुर जो कि केरल में है ये प्रसिद्ध है। इसके अलावा वारंगल, नीलांबुर और त्रिशूर में आभूषण उद्योग विशेष रूप से कहाँ पर विस्तृत है? तो ये त्रिशूर में दोस्तों आभूषण उद्योग प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन की यात्री सेवा का उद्घाटन किस देश में किया गया है? तो जर्मनी में। और याद रखिएगा इस ट्रेन का नाम कोराडिया आइलैंड है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में विश्व शांति आयोग के गठन को किसने प्रस्तावित किया है? तो मैक्सिको ने। और इस प्रस्तावित आयोग में तीन सदस्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, एंटोनियो गुटरेस और पोप फ्रांसिस होंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, trans Himalayan multi dimensional connectivity network से कौन से देश संबद्ध हैं? तो ये है नेपाल और चीन। और ये network belt and road initiative यानी बीआरआई का हिस्सा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सेमीकंडक्टर उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए चिप्स विधेयक किस देश द्वारा पारित किया गया है? तो ये अमेरिका के द्वारा पारित किया गया है। और चिप्स का पूरा नाम है creating helpful incentives to produce semiconductor.
अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, वर्ष 2022 में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आतंकवाद विरोधी समिति का अध्यक्ष है? तो याद रखिएगा इस समय भारत इसका अध्यक्ष है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के आतंकवाद विरोधी समिति का। अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा अंतर्राष्ट्रीय रासायनिक सुरक्षा कार्ड पर किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया गया है? तो ये है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन से। और आप जान लीजिए कि अंतर्राष्ट्रीय रासायनिक सुरक्षा कार्ड ये कार्यस्थलों पर रसायनों से रसायनों के सुरक्षित उपयोग से संबंधित है और ये जो है डब्ल्यू एच ओ और I L O द्वारा ये यूरोपीय आयोग के सहयोग से इसका विकास किया गया है अंतर्राष्ट्रीय रासायनिक सुरक्षा कार्ड का। अगला प्रश्न है दोस्तों, टाइम पत्रिका द्वारा 2022 के विश्व के 50 महानतम स्थानों की सूची में भारत के किस शहर को स्थान दिया गया है? तो अहमदाबाद को। और अहमदाबाद दोस्तों ये उच्च शिक्षण के संस्थान के रूप में इसको स्थान मिला है और इस सूची में केरल राज्य को इको टूरिज्म हॉटस्पॉट के रूप में स्थान दिया गया है। अगला प्रश्न है, इंटरपोल के अंतर्राष्ट्रीय बाल यौन शोषण श्रृंखला डाटाबेस में शामिल होने वाला अड़सठवां देश कौन है? तो ये है भारत। प्रतिवर्ष विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 जुलाई को दोस्तों विश्व खेल पत्रकार दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा प्रतिवर्ष 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि यूरोपीय संघ ने किन देशों को उम्मीदवार दर्जा यानी you EU candidate status दिया है? तो यूक्रेन और माल्दोवा को। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व के 9 देशों में स्थित कितने नए स्थलों को यूनेस्को के विश्व जैवमंडल अभ्यारण्य नेटवर्क में शामिल किया गया है? तो जून 2022 में दोस्तों 11 नए स्थलों को विश्व जैवमंडल अभ्यारण्य नेटवर्क में शामिल किया गया है और इसमें चाड, जॉर्जिया और जाम्बिया के पहली बार, जाम्बिया के किसी स्थल को पहली बार इसमें शामिल किया गया है। वर्तमान में याद रखिएगा विश्व जैवमंडल अभ्यारण्य रिजर्व में विश्व यानी वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व नेटवर्क में कुल 738 स्थल शामिल हैं। ये 738 स्थल 134 देशों में शामिल, अ, स्थित हैं और भारत सरकार द्वारा देश भर में अब तक 18 जैवमंडल अभ्यारण्यों की स्थापना की गई है और भारत के कुल 12 विश्व जैवमंडल अभ्यारण्य जो है ये नेटवर्क में शामिल हो चुके हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट द्वारा SDG pioneer for the water stewardship 2022 की मान्यता प्रदान करने वाले भारतीय कौन हैं? तो सही उत्तर है रामकृष्ण मुक्काविली।
और किन पाँच देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के वर्ष 2023-24 के कार्यकाल के लिए अस्थायी सदस्य चुना गया है? तो ये हैं इक्वाडोर, जापान, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड। और आप जान लीजिए कि ये पाँच देश भारत, आयरलैंड, केन्या, मैक्सिको और नॉर्वे का स्थान लेंगे। और आप जानते हैं कि 10 अस्थायी सदस्य होते हैं सुरक्षा परिषद में पाँच अस्थायी सदस्यों के अतिरिक्त, और इनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भांग के व्यापार को वैध बनाने वाला पहला एशियाई देश कौन सा है? तो ये है थाईलैंड। और किस देश में राज्य विधानमंडल द्वारा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए विश्व का पहला राइट टू रिपेयर कानून पारित किया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। और अमेरिका में दोस्तों ये राज्य विधानमंडल द्वारा किस, तो न्यूयॉर्क राज्य विधानमंडल द्वारा ये राइट टू रिपेयर कानून पारित किया गया है। अगला प्रश्न है, तुर्की के आधिकारिक नाम को बदलकर क्या कर दिया गया है? तो जून 2022 में तुर्की के आधिकारिक नाम को बदलकर तुर्कीये कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, किस देश में पहली डिजिटल जनगणना हुई है? तो बांग्लादेश में। और F F A T F ने किस देश को ग्रे सूची में शामिल करने का निर्णय लिया है? तो यह है जिब्राल्टर को। दोस्तों एफ ए टी एफ द्वारा दोस्तों ग्रे सूची से माल्टा को बाहर किया गया है। और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने किस देश को ग्रे सूची में बरकरार रखने की घोषणा की है? तो पाकिस्तान को। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान का तिहत्तर वर्ष की अवस्था में निधन हो गया? तो ये संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति थे। और यूएई के नए राष्ट्रपति के रूप में शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान ने पदभार ग्रहण किया है। अगला प्रश्न है, हाल में किस देश ने विश्व के सबसे लंबे ग्लास बॉटम्ड ब्रिज का उद्घाटन किया है? तो वियतनाम ने, और इस पुल की लंबाई 632 मीटर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नाटो के साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला एशियाई देश कौन है? तो यह है दक्षिण कोरिया। हाल में भारत ने संयुक्त राष्ट्र में हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए कितने अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया है? तो ये है आठ लाख अमेरिकी डॉलर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस भारतीय को पोप फ्रांसिस द्वारा संत घोषित किया गया है? तो देव सहायम पिल्लई को, और ये उपाधि प्राप्त करने वाले भारतीय गृहस्थ हैं, ये पहले भारतीय गृहस्थ हैं देव सहायम पिल्लई। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए विश्व सैन्य व्यय प्रवृत्तियां 2021 नामक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये है सिप्री यानी Stockholm International Peace Research Institute. और 2021 में सर्वाधिक सैन्य व्यय करने वाले में पहले स्थान पर अमेरिका, दूसरे पर चीन, तीसरे पर भारत, चौथे पर यूनाइटेड किंगडम और पांचवें स्थान पर रूस रहे हैं। 2021 में भारत का सैन्य व्यय उसके जीडीपी का कितना प्रतिशत? तो 2.7 प्रतिशत रहा है।
अगला प्रश्न है, वह देश जिसे संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबित कर दिया गया है, तो रूस को। और वह पहला देश जिसे यूएनएचआरसी यानी संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबित किया गया था, तो लीबिया को वर्ष 2011 में। अगला प्रश्न है, किस देश के राष्ट्रपति अब्दुर्राबुह मंसूद हादी ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो ये अमन के, यमन के राष्ट्रपति रहे हैं अब अब्दराबुह मंसूद मंसूर हादी। यमन के नए राष्ट्रपति रशद अल अलीमी बने हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के किन दो शहरों ने विश्व के ट्री सिटी का खिताब जीता है? तो ये हैदराबाद और मुंबई ने। और भारत के किस शहर ने लगातार दूसरी बार ये खिताब जीता है? तो हैदराबाद ने 2020 में पहली बार जीता था और अब की बार पुनः ये ट्री सिटीज का खिताब जीता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में शामिल किया है, घोषित किया है? तो कतर को। और किस देश को दोस्तों एफएटीएफ की ग्रे सूची में शामिल करने की घोषणा की है? तो ये संयुक्त अरब अमीरात को। किस देश को एफएटीएफ की ग्रे सूची से बाहर किया गया है? तो जिम्बाब्वे को मार्च 2022 में ग्रे सूची से बाहर किया गया है। और देखिए वर्तमान में एफएटीएफ की ब्लैक सूची में कौन से देश शामिल हैं? तो ईरान और उत्तरी कोरिया। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्च 2022 में सिप्री यानी Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियाँ 2021 नामक रिपोर्ट के अनुसार 2017 से 2021 के अवधि में विश्व का शीर्ष शस्त्र निर्यातक देश कौन है? तो ये है अमेरिका। 2017 से 2021 की अवधि में विश्व का शस्त्र आयातक देश कौन सा है? तो ये है भारत। और 2017 से 21 की अवधि में भारत का कुल विश्व के शस्त्र आयात में हिस्सा कितना है? तो ये 11 प्रतिशत है। और आप देखिए 2017 से 2021 की अवधि में भारत को शस्त्रों की सर्वाधिक आपूर्ति रूस द्वारा की गई है। और विश्व के प्रमुख शस्त्र निर्यातकों की सूची में भारत का कौन सा स्थान है? तो तेईसवां स्थान है। और भारत के शस्त्रों के शीर्ष तीन ग्राहक कौन हैं? तो ये हैं म्यांमार, श्रीलंका और आर्मेनिया। अगला प्रश्न है, किस देश ने नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को संचालित करने की अनुमति दी है? तो इसराइल ने। और ऐसा करने वाला ये दुनिया का पहला देश है। अगला प्रश्न है, किस देश ने ग्रेट बैरियर रीफ की रक्षा के लिए वित्तीय पैकेज की घोषणा की है? तो ऑस्ट्रेलिया ने। और दोस्तों ये ग्रेट बैरियर रीफ प्रशांत महासागर में स्थित है। इसको विश्व धरोहर स्थल में 1981 में शामिल किया गया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किस संस्थान के द्वारा ट्रेवलर्स चॉइस चॉइस अवार्ड 2022 the best of the best destination शहरों की सूची जारी की गई है? तो ये ट्रिप एडवाइजर के द्वारा। और इस सूची में कौन सा शहर लोकप्रिय गंतव्यों में शीर्ष स्थान पर है? तो ये है दुबई। और इस सूची में नई दिल्ली को पंद्रहवां स्थान मिला है। अगला प्रश्न है, नार्ड स्ट्रीम प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? तो ये यूरोप में प्राकृतिक गैस पाइपलाइन से। और नार्ड स्ट्रीम टू दोस्तों ये रूस और जर्मनी के मध्य प्रस्तावित है। इंडोनेशिया ने अपनी पहली राजधानी कहाँ से कहाँ हस्तांतरित करने के लिए विधेयक को मंजूरी दी है? तो दोस्तों इंडोनेशिया अपनी राजधानी जकार्ता से कालीमंतन में स्थानांतरित कर रहा है और कालीमंतन ये बोर्नियो द्वीप पर स्थित है और इसकी राजधानी को नुसंतारा नाम से जाना जाएगा। अगला प्रश्न है, नेपाल के प्रांत दो प्रोविंस नंबर टू का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो ये मधेश प्रदेश किया गया है और इसकी राजधानी जनकपुर को बनाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश ने अपनी पहली राष्ट्रीय सुरक्षा नीति पेश की है? पाकिस्तान ने। हाल में किस देश ने बाल विवाह पर प्रतिबंध लगाया है? तो फिलीपींस ने दोस्तों बाल विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया है। किस देश ने यूरोपीय संघ परिषद की अध्यक्षता संभाली है? तो याद रखिएगा, यूरोपीय संघ परिषद यानी काउंसिल ऑफ द यूरोपीय यूनियन की अध्यक्षता फ्रांस के पास है एक जनवरी 2022 से। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश की किस इमारत को वर्ष 2021 के लिए विश्व की सबसे परिवर्तनकारी इमारत घोषित किया गया है? तो ये फ्रेंडशिप हॉस्पिटल को, और ये घोषणा दोस्तों royal institute of British architect के द्वारा की गई है और इस हॉस्पिटल को वास्तुकार कासिफ चौधरी के द्वारा डिजाइन किया गया था। अगला प्रश्न है, किस देश ने हिंदू मंदिरों की देखभाल के लिए पहली संस्था की स्थापना की है? तो ये पाकिस्तान ने, और इस संस्था का नाम है पाकिस्तान हिंदू मंदिर मंदिर प्रबंधन समिति। अगला प्रश्न है दोस्तों, चर्चा में रहा पिलर ऑफ शेम स्मारक कहाँ पर है? तो ये हांगकांग में है और बीजिंग के तियानमेन स्क्वायर में मारे गए लोगों की याद में हांगकांग विश्वविद्यालय के परिसर में स्थापित प्रतिमा है। अगला प्रश्न है, 2022 से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकरोधी समिति का अध्यक्ष कौन है? तो यह है भारत है। 10 वर्ष के अंतराल के बाद ये बना है। और आतंकरोधी समिति कब गठित की गई थी? तो ये 28 सितंबर 2001 को। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश ने वर्ष 2025 तक अपने सभी परमाणु ऊर्जा संयंत्रों को जो है बंद करने की घोषणा की थी? बेल्जियम ने। और यूएनडब्ल्यूटीओ द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव में शामिल किया है? तो ये था पोचमपल्ली। पोचमपल्ली तेलंगाना में है और पोचमपल्ली को सिल्क सिटी ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है।
इसके अलावा दोस्तों सिल्क साड़ियों की इकत शैली द्वारा जो है बुना जाता है। इकत शैली को भौगोलिक संकेतक या जीआई टैग 2004 में मिला था। और पोचमपल्ली को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो भूदान पोचमपल्ली के नाम से, क्योंकि विनोबा भावे ने यहीं से भूदान आंदोलन का प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, टाइम मैगजीन ने 2021 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर किसे चुना है? तो एलन मस्क को, जो कि स्पेस एक्स के संस्थापक हैं। अगला प्रश्न है, किस देश ने वर्ष 2027 तक स्वयं को पूर्णतः धूम्रपान मुक्त देश बनाने की घोषणा की है? तो न्यूजीलैंड ने। और दोस्तों देखिए, कौन शत प्रतिशत पेपरलेस होने वाली दुनिया की प्रथम सरकार है? तो ये है दुबई। और अगला प्रश्न है, किस यूरोपीय राष्ट्र ने भांग यानी कैनाबिस को निजी इस्तेमाल की मंजूरी दी है? तो ये माल्टा ने। अगला प्रश्न है, किस देश ने तबलीगी जमात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो सऊदी अरब ने। और किस क्षेत्र के मतदाताओं ने फ्रांस के साथ बने रहने के पक्ष में मतदान किया है? तो ये न्यू कैलेडोनिया ने। न्यू कैलेडोनिया दोस्तों ये फ्रांस का उपनिवेश था और इसने फ्रांस के साथ बने रहने के पक्ष में मतदान किया है। फ्रांस के किस समझौते के तहत न्यू कैलेडोनिया को स्वायत्तता दी है? तो ये है नौमिया समझौता उन्नीस सौ अंठानवे। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस संगठन को पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन को। और आईएसए यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मुख्यालय कहाँ है? ये गुरुग्राम हरियाणा में है। अगला प्रश्न है, किस देश में स्थित सेमेरू नामक ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो इंडोनेशिया में 4 दिसंबर 2021 को सेमेरू ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है। और सेमेरू दोस्तों जावा द्वीप का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश ने दर्द रहित मृत्यु के लिए इच्छा मृत्यु उपकरण को मंजूरी दी है? तो स्विट्जरलैंड ने, और इस उपकरण को सार्को नाम दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत ने यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त कितनी अमूर्त यानी इंटेंजिबल सांस्कृतिक विरासतें हैं भारत में? तो कुल 24 हैं। और यूनेस्को द्वारा भारत की किस विरासत को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया है? तो दिसंबर 2021 में दोस्तों यूनेस्को ने भारत के दुर्गा पूजा को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया है। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल राज्य किस चक्रवात से प्रभावित थे? तो 2 से 6 दिसंबर के बीच जवाद चक्रवात से। इस चक्रवात का नामकरण सऊदी अरब ने किया था। और 2021 में पूर्वी हिंद महासागर में आने वाले प्रमुख चक्रवातों में मई में याश, सितंबर में गुलाब और दिसंबर में जवाद रहे, जो कि पूर्वी हिंद महासागर में प्रमुख चक्रवात थे।
अगला प्रश्न है, किस देश ने बाल विवाह को पूर्ण रूप से समाप्त करने की घोषणा की है? तो दक्षिणी सूडान ने, और 2030 तक इसने बाल विवाह को पूर्ण रूप से समाप्त करने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट क्या है? तो ये द इकोनॉमिस्ट पत्रिका समूह का एक भाग है और ई आई यू ने यानी इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट ने अभी विश्व के सबसे महंगे शहरों की सूची जारी की है और ये सूची world wide cost of living report 2021 के अंतर्गत जारी की गई है। और इस सूची में देश का शीर्ष, किस देश का शीर्ष जो है शहर जो है स्थान पर है, कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? तो ये है तिल, तेल अबीब। तेल अबीब बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों इस सूची में। तेल अबीब इसराइल पेरिस जो है, तेल अबीब पहले स्थान पर इजराइल का, पेरिस दूसरे पर और सिंगापुर तीसरे स्थान पर है। पेरिस और सिंगापुर दोनों ही संयुक्त रूप से द्वितीय स्थान पर हैं। शीर्ष स्थान पर इजराइल का शहर तेल अबीब है। और देखिए इस सूची में भारत के अहमदाबाद को शीर्ष दस शहरों में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, वह देश जो यूके की तत्कालीन साम्राज्ञी के शासन के समाप्त होने के बाद पूरी तरह गणतंत्र देश बन गया है, तो यह बारबाडोस। और बारबाडोस की पहली राष्ट्रपति सैंड्रा मेसन बनी हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इन तीन देशों को अल्प विकसित देशों की श्रेणी से विकासशील देशों के वर्ग में शामिल करने के लिए एक संकल्प को अंगीकृत किया है, तो यह है बांग्लादेश, नेपाल और लाओस। और इन तीनों देशों का विकासशील देशों के वर्ग में शामिल होना प्रस्तावित है। कब तक? तो ये 2026 तक। और वे दो देश जो सतत विकास प्राप्त करने के लिए गंभीर संरचनात्मक बाधाओं से ग्रस्त हैं, उनको अल्प विकसित देश कहा जाता है। अगला प्रश्न है, वह देश जिसके साथ भारत ने कोविड टीकाकरण प्रमाण पत्र की पारस्परिक मान्यता पर समझौता किया है, तो नेपाल के साथ। और प्रधानमंत्री के कार्यकाल को अधिकतम आठ वर्ष तक सीमित करने वाले एक विधेयक को मंजूरी किसने प्रदान की है? तो इसराइली संसद ने। वह देश जिसने विश्व के पहले गैर लाभकारी शहर को लॉन्च किया है, तो ये है सऊदी अरब। अगला प्रश्न है, वह देश जिसके साथ मिलकर भारत ने सौर ऊर्जा ग्रिड अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क लॉन्च किया है, तो यूके यानी यूनाइटेड किंगडम के साथ मिलकर। और अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, आप देखिए वह भारतीय शहर जिसको यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क 2021 में शामिल किया गया है, तो यह है श्रीनगर। श्रीनगर को दोस्तों शिल्प और लोक कला श्रेणी के अंतर्गत यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में शामिल किया गया है। और यूनेस्को ने जयपुर को शिल्प और लोक कला के शहर के रूप में 2015 में मान्यता दी थी। दोस्तों 2015 में यूनेस्को ने वाराणसी और चेन्नई को संगीत के रचनात्मक शहर के रूप में यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज शहर में मान्यता दी थी।
अगला प्रश्न है, वह देश जहां से 100 वर्ष पूर्व काशी के मंदिर से चोरी हुई मां अन्नपूर्णा की मूर्ति को वापस लाया गया है, तो कनाडा से। जीरो वायरस पॉलिसी लागू करने वाला देश कौन सा है? तो ये है चीन है। और अगला प्रश्न है, वह अमेरिकी अनुसंधान फर्म जिसने ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग जारी की है, तो ये है मॉर्निंग कंसल्ट। और 70% अनुमोदन रेटिंग के साथ विश्व के सबसे लोकप्रिय नेताओं की सूची में नरेंद्र मोदी शीर्ष पर हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह देश जिसकी संसद में दिवाली को संघीय अवकाश घोषित करने के लिए दिवाली दिवस अधिनियम पेश किया गया है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। और अगला प्रश्न है दोस्तों, वह देश जहां पर वैश्विक जलवायु नीति पर climate equity monitor website launch की गई है, भारत में। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो देखिए कनाडा और American David Carta, Joshua D Strings ये इसराइल अमेरिकी और नीदरलैंड अमेरिकी गोइडू डब्ल्यू इम्बेंस को। चिकित्सा विज्ञान का नोबेल किसे दिया गया था 2021 का? तो डेविड जूलियस अमेरिका और आर्डम पाटापोशियन लेबनान में जन्मे अमेरिकी को। और दोस्तों चिकित्सा विज्ञान का नोबेल पुरस्कार 2021 तापमान और स्पर्श के लिए जो रिसेप्टर्स होते हैं उनकी खोज के लिए। और आप जान लीजिए नोबेल शांति पुरस्कार 2021 किसे दिया गया था? तो मारिया रेस्सा फिलीपींस की और दमित्री मुरातोव रूस को। मारिया रेस्सा और दमित्री मुरातोव को नोबेल शांति पुरस्कार 2021 अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए उनके प्रयासों के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न है 2012 में मारिया रेस्सा द्वारा खोजी पत्रकारिता के लिए जो सह संस्थापित डिजिटल मीडिया कंपनी है उसका क्या नाम है? तो वो है रैपलर। और स्वतंत्र रूसी समाचार पत्र जिसकी स्थापना संयुक्त रूप से उन्नीस सौ तिरानवे में दमित्री मुरातोव के द्वारा की गई थी वो है नोवाया गजेटा। साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 किसे दिया गया था? तो अब्दुल रज्जाक गुरनाह को, जो कि तंजानिया मूल के इंग्लैंड में निवासी हैं। अब्दुल रज्जाक गुरनाह को साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 उपनिवेशवाद के प्रभाव और संस्कृतियों और महाद्वीपों के बीच फंसे शरणार्थियों के भविष्य के अस्पष्ट और करुणामय चित्रण के लिए दिया गया है। अब्दुल रज्जाक गुरनाह द्वारा अंग्रेजी में लिखित प्रथम उपन्यास मेमोरी ऑफ डिपार्चर उन्नीस सौ सत्तासी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, रसायन विज्ञान का नोबेल 2021 किसे दिया गया? तो बेंजामिन लिस्ट जर्मनी को और डेविड मैकमिलन जो कि ब्रिटिश अमेरिकी रसायन विज्ञानी हैं।
दोस्तों, मोलिक्यूलर कंस्ट्रक्शन का एक नया सरल और सटीक साधन जिसके विकास के लिए रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है, तो ये है असममित आर्गेनोकैटालिसिस। और भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार 2021 सिउकोरो मनाबो, जापानी मूल के अमेरिकी, क्लास हैसलमैन जर्मनी और जॉर्जियो पारिसी इटली को प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो दोस्तों, भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार जटिल भौतिक प्रणालियों को समझने में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए किया गया था। अगला प्रश्न है, डायचे बान ने सीमेंस मोबिलिटी के साथ साझेदारी में किस देश में विश्व की पहली पूरी तरह से स्वचालित चालक रहित ट्रेन विकसित की है? तो जर्मनी ने। इकोलॉजिकल थ्रेट रिपोर्ट का द्वितीय संस्करण किस संस्था के द्वारा जारी किया गया है? तो Institute of Economic and Peace के द्वारा। पारिस्थितिकी खतरों के लिए सबसे संवेदनशील देश कौन सा है? तो अफगानिस्तान है। और वह देश जिसने 233 मिलियन डॉलर का कुनमिंग जैव विविधता कोष स्थापित किया है, तो ये है चीन। वह संस्थान जिसने scientific advisory group of the origins of novel pathogens का गठन किया है, तो ये डब्ल्यू एच ओ ने। और दोस्तों, अगला प्रश्न है कि स्वस्थ, स्वच्छ, स्वस्थ और सतत पर्यावरण की पहुंच को मान्यता देने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था कौन सी है? तो ये है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद। वह संगठन जिसकी सदस्यता भारत ने 7 अक्टूबर 2021 को ग्रहण की है, तो वो है प्रकृति और मानव के लिए उच्च आकांक्षा गठबंधन। और अगले प्रश्न पर आइए, वह प्रथम ब्रिक्स देश जिसने high ambition coalition for nature and people की सदस्यता ग्रहण की है, तो ये भारत है। अमेरिकी पत्रिका टाइम द्वारा जारी की जाने वाली विश्व के 100 सर्वाधिक प्रतिभाशाली व्यक्तियों की सूची क्या है? तो ये टाइम 100 है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्ष 2021 की अगर हम टाइम 100 सूची में शामिल तीन भारतीयों को देखें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ममता बनर्जी और अदार पूनावाला जो कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं। अगला प्रश्न है, वह तीन देश जिनके मध्य 1951 में अंजुस नामक संधि हुई है, तो ये हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और संयुक्त राज्य अमेरिका। सीडीआरआई का पूर्ण रूप क्या है? तो ये है coalition for disaster resilient infrastructure. दोस्तों, आपदा प्रतिरोधी संरचना के लिए गठबंधन सीडीआरआई की शुरुआत 23 सितंबर 2019 को न्यूयॉर्क में की गई थी। सीडीआरआई के दो नए सदस्य बांग्लादेश और कनाडा बने हैं। मार्च 2022 में सीडीआरआई का नया सदस्य मेडागास्कर है और 10 मई 2022 को इकतीसवां सदस्य दक्षिणी सूडान बना था। और आप जान लीजिए, आपदा जो है, देखिए यहाँ पर आपदा प्रतिरोधी संरचना के लिए गठबंधन, इसका सचिवालय कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में है और इसमें कुल 31 देश शामिल हैं। अगला प्रश्न है ICDRI 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये नई दिल्ली में किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष या इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में किसे घोषित किया है? तो वर्ष 2023 को। वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष घोषित करने का प्रस्ताव किसने शुरू किया था? तो ये भारत द्वारा शुरू किया गया था। संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2022 को किस रूप में घोषित किया गया है? तो देखिए, आर्टिजनल मत्स्य और एक्वाकल्चर का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, सतत पर्वत विकास का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय ग्लास वर्ष और सतत विकास के लिए मूलभूत विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2024 को क्या घोषित किया गया है? तो ऊँटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है 2024 को। और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 7 दिसंबर 2021 को फोर्ब्स पत्रिका द्वारा वर्ष 2021 के लिए जारी 100 सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं की 18वीं वार्षिक सूची में शामिल भारतीय महिलाओं में चार महिलाएं हैं। निर्मला सीतारमन सैंतीसवें स्थान पर, रोशनी नडार मल्होत्रा बावनवें स्थान पर, किरण मजूमदार शाह बहत्तरवें और फागुनी नायर इनका अट्ठासीवां स्थान है। तो ये था दोस्तों जनवरी 2022 से अद्यतन अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।